हेलो स्टूडेंट्स, आज हम कोसेट से रिलेटेड एक इंपॉर्टेंट रिजल्ट डिस्कस करेंगे। तो स्टूडेंट, जो हमारी प्रीवियस वीडियोस थी उसके अंदर हमने जो डेफिनेशन थी Cosets की उसको अच्छे से डिस्कस कर लिया था, समझ लिया था, उससे रिलेटेड कुछ एग्जाम्पल्स भी करे थे और जो कुछ हाँ एक इंपॉर्टेंट रिजल्ट भी मैंने आपको यहाँ पे डिस्कस करके दिखाया था। तो स्टूडेंट उसका जो यूज़ है आज हम इस थ्योरम के अंदर ज़रूर करेंगे। और स्टूडेंट सबसे पहले हम जो थ्योरम की जो स्टेटमेंट है उसको समझ लेते हैं। Any two right cosets of a subgroup are either disjoint or identical. मतलब आपको दे रखा है कि अगर कोई सब ग्रुप दे रखा है और उसके अगर हम कोई Cosets लेके चलते हैं, उसके अगर हम कोई Right Cosets लेके चलते हैं या फिर लेफ्ट Cosets लेके चलते हैं, या तो वो Disjoint आएंगे, यानी कि उनमें दोनों में कोई भी एलिमेंट कॉमन नहीं होगा अगर आप दो Right Cosets लेके चलते हो तो, या फिर अगर दो लेफ्ट Cosets लेके चलते हो तब भी। और या फिर अगर ऐसा होगा या तो वो Disjoint आएंगे या फिर दोनों आपस में कैसे हो जाएंगे, इक्वल हो जाएंगे, Identical हो जाएंगे। तो स्टूडेंट सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, एक सब ग्रुप लेना पड़ेगा, उसके बाद दो Right Cosets लेके कंसीडर करने पड़ेंगे, उसके बाद आप अपनी थ्योरम को प्रूव करोगे। अच्छा स्टूडेंट, यहाँ पे क्या है कि हम Right Cosets से थ्योरम को प्रूव करके दिखाएंगे और सिमिलरली आप लेफ्ट Cosets के लिए भी केस को कर सकते हो। अगर आपको Right Cosets का केस अच्छे से समझ में आ जाता है तो आप लेफ्ट Cosets को सिर्फ आपको एलिमेंट की जो कंपोजिशन है उसे चेंज करना होता है। जैसे अगर आप Right Cosets लिखते हो तो एच ए और एच बी यूज करेंगे हम, और अगर आप लेफ्ट Cosets लिखते हो तो ए एच और बी एच को यूज करते, तो उससे भी आप अपनी थ्योरम को अच्छे से प्रूव कर सकते हो, क्योंकि आपको डेफिनेशन अगर क्लियर है राइट और लेफ्ट Cosets की तो आपके लिए थ्योरम टफ नहीं होगी लेफ्ट Cosets के लिए अगर आपको प्रूव भी करनी पड़ती है तो। तो स्टूडेंट सबसे पहले सपोज कर लिया हमने H is a subgroup of G and let H A and H B be two right cosets of H in G. तो हमने देखा कि एच ए हमने राइट और एच बी भी हमने Right कोसेट चूज कर लिया है, किसका, एच का, किसके अंदर, जी के अंदर, क्योंकि ए और बी आपके एलिमेंट कहाँ से आते हैं, ग्रुप जी में से आते हैं। तो स्टूडेंट सबसे पहले हम इसके अंदर दो केसेस करने पड़ेंगे। या तो आप क्या करोगे कि आपका जो फर्स्ट केस है उसके अंदर एच ए और एच बी को Disjoint नहीं लेके चलोगे कि ये दोनों Disjoint नहीं है, इनके अंदर कोई ना कोई एलिमेंट आपके कॉमन है, या फिर आप क्या लेके चलोगे, दोनों सेट्स को Disjoint लेके चलोगे। तो सबसे पहला जो आपका केस है वो आप क्या लेके चलते हो, not Disjoint वाला लेके चलते हो। और अगर Disjoint नहीं होंगे तो आपका सिचुएशन क्या प्रूव हो जाएगी, आपको क्या प्रूव करके दिखाना पड़ेगा कि अगर ये दोनों Disjoint नहीं है तो क्या होंगे, Identical होंगे। कोई ना कोई एक सिचुएशन तो जरूर जो आपको थ्योरम में दे रखी है उनमें से कोई ना कोई एक तो जरूर प्रूव होगी, या तो दोनों Disjoint ही आ जाएंगे या फिर दोनों Identical आ जाएंगे। अब एक तो आप मान के ही चल रहे हो कि एच ए और एच बी आपके Disjoint नहीं है, तो दूसरी सिचुएशन क्या बचती है कि ये दोनों Identical आएंगे। तो ये हम अपनी थ्योरम के अंदर प्रूव करके दिखाएंगे। तो सबसे पहले आप लेके चले H A and H B are not disjoint sets. अब स्टूडेंट क्योंकि अगर आपके दो सेट्स अगर Disjoint नहीं होते हैं तो उनके अंदर कोई ना कोई एक एलिमेंट कॉमन होता है, एटलीस्ट कम से कम एक एलिमेंट जरूर कॉमन होता है। तो ये स्टूडेंट आप क्या लेके चलते हो कि के आपका क्या है, एक कॉमन एलिमेंट है, ये आपने मान लिया, ये कुछ भी ले सकते थे आप, let K be a common element. ये आपका कॉमन एलिमेंट किसका हो जाएगा स्टूडेंट, जो दो सेट्स आप Disjoint नहीं लेके चले हो, common element of H A and H B. अब क्योंकि स्टूडेंट ये कॉमन एलिमेंट है तो ये एच ए को भी बिलोंग करेगा और एच बी को भी बिलोंग करेगा। तो हम क्या लेके चलेंगे सबसे पहले स्टूडेंट नाउ कि के जो है आपका जो स्मॉल के एलिमेंट अगर आप लेके चले हो ये एच ए को बिलोंग करता है। अब क्योंकि स्टूडेंट एच ए जो है आपका राइट कोसेट है, इसके सारे एलिमेंट किस तरीके होंगे, क्योंकि उसमें जितने भी एलिमेंट मान लीजिए एच के अंदर H one, H two, H three इस तरीके एलिमेंट्स हैं, तो सभी के सभी किससे कॉम्यूट होंगे, ए से कॉम्यूट होंगे। कैसे, राइट साइड से। तो इसके एलिमेंट्स की जो कंपोजिशन है वो स्टूडेंट किस टाइप की होगी, जो स्मॉल के किस तरीके से लिखा जा सकता है अगर वो एच ए को बिलोंग करता है, तो स्मॉल एच वन और ए के साथ लिखा जाएगा, क्योंकि राइट कोसेट के एलिमेंट किस तरह से आते हैं, जो आपका राइट वाला एलिमेंट होता है वो तो आपका कैसे आता है, ग्रुप जी का एलिमेंट हो गया, और ये सारे एलिमेंट कहाँ से आते हैं, आपके सब ग्रुप एच में से आते हैं, क्योंकि ये किसके राइट Cosets लिख रहे हो आप, ग्रुप सॉरी सब ग्रुप एच के लिख रहे हो, किसके अंदर, इन जी के अंदर जो ग्रुप है आपका। तो स्टूडेंट स्मॉल के को आपने इस तरीके से लिख के दिखा दिया। उसके बाद स्टूडेंट आपको यहाँ पे लिखना चाहिए था, अगर हम ध्यान देते हैं तो, जो कि मैंने सिर्फ बता दिया आपको कि एच वन कहाँ से बिलोंग कर रहा है, कैपिटल एच से कर रहा है, लेकिन यहाँ पे हमें लिख भी देना चाहिए। तो आप यहाँ से क्या लिख के दिखाओगे स्टूडेंट कि यहाँ पे आपको ये लिख के भी दिखाना पड़ेगा कि ये जो आपने एलिमेंट लिया है कहाँ से लिया है। तो हमने सिर्फ बताया था अभी, where H one belongs to capital H, ये डेफिनेशन हमने इसकी पूरी क्लियर कर दी थी जो हमारी प्रीवियस वीडियोस थी Right Cosets और लेफ्ट Cosets की, तो वहाँ पे भी आप जाके देख सकते हैं। तो एंड यहाँ से अब आप क्या लिख के दिखाएंगे, जो स्मॉल के है वो किसको भी बिलोंग करता है स्टूडेंट, एच बी को भी करता है, क्योंकि Disjoint सेट्स नहीं है ये। तो स्मॉल के को आप कैसे लिखोगे, इसके जो एलिमेंट्स की शक्ल है वो कैसी आएगी स्टूडेंट, एच टू बी ले लिया क्योंकि मैंने वहां पे एक कंसीडर कर लिया था एक एलिमेंट कैपिटल एच का, तो क्योंकि ये क्योंकि राइट कोसेट जो है किससे जनरेटेड होगा या किससे कॉम्यूट करके बनाया गया है, हमने बी से कॉम्यूट करके बनाया है। ये बी एलिमेंट कहाँ से होगा, ग्रुप जी में से होगा। तो स्टूडेंट यहाँ पे भी हमें लिखना पड़ेगा, वैसे तो हमें पता है नॉन है कि ये एच टू कहाँ से आया आपका, कैपिटल एच के एलिमेंट्स हैं सारे के सारे, और किससे कॉम्यूट करके जो Right Cosets के एलिमेंट बनते हैं, बी से कॉम्यूट करके। अच्छा स्टूडेंट इस तरीके से आपने लिख दिया, लेकिन के आपका एच वन के ए के इक्वल भी है और एच टू बी के इक्वल भी है, तो इसका मतलब देयरफॉर आप लिख सकते हो कि एच वन ए किसके इक्वल हो जाएगा, एच टू बी के इक्वल हो जाएगा स्टूडेंट। अच्छा स्टूडेंट इसके बाद हमें क्या करना है कि दोनों साइड, यहाँ से हम दोनों साइड क्या करेंगे, एच वन इनवर्स से कम्यूट कर देंगे, तो H one inverse H one A which is equals to H one inverse H two B. यहाँ से स्टूडेंट अगर आप देखते हो एच वन का इनवर्स एच वन से कम्यूट होगा तो क्या आएगा आपका आइडेंटिटी एलिमेंट। तो यहाँ से आपने क्या लिखा, एच वन का इनवर्स एच टू बी के इक्वल लिख लिया। उसके बाद क्योंकि स्टूडेंट आइडेंटिटी किसी से भी कम्यूट होती है, एलिमेंट सेम छोड़ती है, तो यहाँ से सिर्फ क्या बचेगा आपका, ए के इक्वल आएगा, और यहाँ से कितना बच जाएगा आपका H one inverse H two B. अब स्टूडेंट जो हमने प्रीवियस थ्योरम, जो अपनी जो हमारी पिछली जो थ्योरम थी, यानी कि जो पिछली वीडियोस थी उसमें जो मैंने एक थ्योरम डिस्कस करी थी उसका यूज यहाँ पे करना है।
यहाँ पे हमारा ए आ गया। अब स्टूडेंट क्योंकि H1 है तो H1 का इनवर्स भी सब ग्रुप के अंदर H के अंदर ही बिलोंग करेगा, और ये H2 element भी किसका है, कैपिटल H का ही है। तो ये जो पूरी कंपोजिशन है ये किसको बिलोंग करेगी, कैपिटल H को ही बिलोंग करेगी। तो स्टूडेंट अब हमने क्या किया, दोनों साइड, लेफ्ट साइड भी और राइट साइड भी, लेफ्ट साइड से आपने क्या करा, H को कम्यूट कर दिया, H A आ गया, यहाँ से कितना आया आपका H, H one inverse और एच टू बी। क्योंकि स्टूडेंट हम अपनी प्रीवियस अगर वीडियो को चेक करके देखते हैं कि अगर स्मॉल एच अगर आपका कैपिटल एच को बिलोंग करता है, मतलब आपके कैपिटल एच में से अगर मैंने कोई एलिमेंट लिया तो जो ये एलिमेंट जो आप लेके चलते हो, कोई भी एलिमेंट हो सकता है, ये एच हो सकता है, एच वन हो सकता है, एच टू हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, कोई भी एलिमेंट अगर आप लेके चलते हो तो ये किसके इक्वल आ जाता है, ये जो कंपोजिशन है किसके इक्वल आ जाती है, कैपिटल एच के। और ऐसे अगर आप इसको राइट साइड से भी करते, स्मॉल एच को कंपोज करते तो भी आपका किसके इक्वल आता है, एच के। तो उस थ्योरम का, जो प्रीवियस थ्योरम का अगर आप यूज़ करते हो, जो मैं पिछले लेक्चर में अपना करवा चुकी हूँ प्रीवियस वीडियो में, तो ये जो पूरी कंपोजिशन है, क्योंकि ये भी पूरी जो है एच की कंपोजिशन आती है, और अगर इसको एच के साथ ही कम्यूट कर देते हैं तो किसके इक्वल बचता है, एच बी के इक्वल बचेगा, और यहाँ से क्या आ जाता है आपका एच ए। तो स्टूडेंट आपने ये लिया था कि आपने दोनों सेट कैसे लिए थे, Disjoint नहीं लिए थे, नॉट Disjoint सेट्स थे, और अगर नॉट Disjoint थे तो आपके दोनों के दोनों कैसे आ गए, Identical, इक्वल आ जाते हैं। इसका मतलब if H and H B are not disjoint sets, अगर आपके दो Disjoint सेट्स नहीं हैं तो वो कैसे आएंगे स्टूडेंट, आपके Identical आएंगे। तो स्टूडेंट अब हमें दूसरा केस भी करना पड़ेगा, एक केस नॉट Disjoint वाला आप कर चुके हो, तो दूसरा केस क्या है, एच ए और एच बी आपके Disjoint सेट्स हैं। तो स्टूडेंट इसके अंदर तो आपको थ्योरम प्रूव करने की जरूरत नहीं है, तो इसके अंदर आप क्या लिखेंगे, इन दिस केस, इस केस के अंदर तो आपको थ्योरम प्रूव करने की जरूरत ही नहीं, क्योंकि एक जो सिचुएशन अब आपकी प्रूव हो चुकी है ऑलरेडी कि आपके Disjoint सेट्स नहीं है, यही आपको प्रूव करना होता है, या तो नोट, या तो दोनों के दोनों Disjoint आ जाएं, या फिर दूसरा केस क्या आ जाए, Identical आ जाए। तो एक केस आपका सामने ही आ गया कि Disjoint सेट्स हैं, तो आपको प्रूव करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो स्टूडेंट यहाँ पे आप क्या लिख के दिखाएंगे कि जो रिक्वायर्ड रिजल्ट है आपका वो ऑलरेडी ट्रू हो जाता है, the required result is true. तो स्टूडेंट यहाँ से मुझे लगता है ये थ्योरम आपको काफ़ी क्लियर हो गई होगी, क्योंकि इसमें सिर्फ ये था कि अगर आप कोई भी राइट कोसेट किसी भी कोसेट, किसी भी सब ग्रुप के अगर उठाते हो तो वो दोनों के दोनों हमेशा कैसे आने चाहिए, या तो दोनों Disjoint आए या फिर दोनों के दोनों कैसे आएंगे, या तो उनमें एक भी एलिमेंट कॉमन ना हो। और अगर ऐसा नहीं है कि Disjoint नहीं है तो फिर क्या आ जाते हैं, Identical आ जाते हैं। अगर आपने कोई कॉमन एलिमेंट लिया, जैसे मैंने यहाँ पे के एलिमेंट कॉमन लिया, तो उस केस में हुआ क्या आपका, दोनों के दोनों Identical आ गए। तो इसका मतलब दो ही सिचुएशन हो सकती है Right Cosets के बीच में, Disjoint की या फिर Identical की, या तो दोनों इक्वल ही होंगे या बिल्कुल Disjoint होंगे, कोई एलिमेंट कॉमन नहीं होगा। तो इसका मतलब हमने क्या करके दिखाया, जो भी दो केसेस हमके, या तो from the about two cases हम लिख सकते हैं कि H A intersection H B या तो आपका H A intersection H B किसके इक्वल आ जाता है, फाई के इक्वल आ जाता है, कोई भी एलिमेंट कॉमन है ही नहीं। और अगर आप लेके चलते हो कि हाँ जी आप Disjoint नहीं लेके चलते हो, नोट Disjoint लेके चलते हो, तो उस केस में स्टूडेंट आपका क्या आ जाता है, H A is equals to H B. अब स्टूडेंट बात आती है लेफ्ट Cosets की, तो लेफ्ट कोसेट की जो कंपोजिशन है वो आपको नोन है कि इस तरीके से similarly we can prove that either कि बी एच लेके चलते तो ये आपका लेफ्ट कोसेट हो जाता है, क्योंकि लेफ्ट साइड से आपने बी और यहाँ पे ए को कंपोज कर रखा है तो ये आपके लेफ्ट Cosets हैं। सेम एलिमेंट्स आप लेके चलते कि के अगर आप कॉमन लेके चलते कि भाई नॉट Disjoint वाला केस लेके चलते तो आप देखते कि लास्ट में जाके बी एच और ए एच के आ जाते हैं आपके, अगर नॉट Disjoint लेके चलते तो ये दोनों Identical आ जाते हैं, और अगर आप Disjoint ले लेते हो तो थ्योरम आपकी ऑलरेडी प्रूव हो जाती है। तो स्टूडेंट Right Coset से ही मैंने सिर्फ थ्योरम को प्रूव करके दिखाया, लेफ्ट कोसेट से आप खुद भी करके देख सकते हैं। अगर आप नहीं कर पाते तो आप कमेंट सेक्शन में कह सकते हैं, मैं आपको फिर से समझा दूंगी। तो स्टूडेंट मुझे लगता है थ्योरम मैंने काफ़ी क्लियर करते हुए समझाई है। आने वाली वीडियोस में भी मैं Cosets की इंपॉर्टेंट थ्योरम को डिस्कस करती रहूंगी। थैंक्स।